नमस्कार दर्शकों, पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा नरक चतुर्दशी के दिन पूजा का विधान बताया गया है। जो पूजा हमने उनके कहे अनुसार धनतेरस के दिन करी थी, उसी पूजा की थाली को हमें आज के दिन भी इस्तेमाल करना है। कल यानी धनतेरस के दिन जो पूजा का विधान बताया गया था, उसी तरीके से आज विधान बताया गया है पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा। आज हम आपको पूरा बताते हैं कि किस तरीके से आपको आज की पूजा करनी है। पूरा वीडियो हमने बना दिया है, तो आप लोग इस वीडियो पर बने रहिएगा। जो पूजा की थाली आपने कल यूज़ की थी, जिसमें चांदी के सिक्के की ऊपर कलावा बांध करके पूजा अर्चना की थी, आज हम विधान बताते हैं किस तरीके से आज पूजा करनी है। उन्होंने बताया गया है कि आप उसी पूजा की थाली को फिर से चौकी सजा करके चौकी के ऊपर विराजमान करिए। कल आपने जो चौकी जमाई हुई थी उसी के ऊपर आप वैसे के वैसे ही स्थान पर वैसे के वैसे ही जमा लें। फिर उसी थाली पर आप वही जो सिक्का लिया है उस पर आपने मौली लपेटी थी वो भी वहीं विराजमान कर लें और साथ में भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, गणेश और माता सरस्वती की प्रतिमा रखें। विधिवत आप पूजन अर्चना शुरू कर दें। अगर आपने उस थाली को उठा भी लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप फिर से वही चौकी फिर से जमा सकते हैं। इसके बाद आपको एक दिया आटे का चौमुखी बनाना है। चार मुख वाला दिया बनाएं, आटे से बनाएं, उसमें चार बातियां डालें। चाहे तो उसमें आप सरसों का तेल डाल सकते हैं, तिल्ली का तेल डाल सकते हैं या फिर मीठा तेल यानी मूंगफली वाला तेल डाल सकते हैं। और उस दीप के अंदर, चौमुखी दीप के अंदर आपको थोड़ी सी पीली सरसों, पीली सरसों नहीं है तो आप काली सरसों भी डाल सकते हैं। थोड़े से दाने डालना है उसके अंदर, दीप के अंदर। और उसके अलावा आपको एक घी का दीपक लगाना है। घी का दीपक आप घी की एक ही बाती वाला दीपक लगाएं और उसको आप लक्ष्मी जी के सीधे हाथ तरफ लगाएं, यानी आपका उल्टा हाथ हो और लक्ष्मी जी का सीधा हाथ हो। उसी चौकी पर आपको उस दीपक को भी स्थापित करना है। और जो चौमुखी दिया है वो लक्ष्मी जी के उल्टे हाथ तरफ और आपके सीधे हाथ तरफ आना चाहिए, यानी लक्ष्मी जी के उल्टे हाथ तरफ आपको चौमुखी दीपक रखना है, तेल वाला। और आप विधिवत उन सिक्कों पर जो सिक्के रखे हैं उन पर विधिवत जल का छींटा दे करके आप हाथ जोड़कर भाव से माता लक्ष्मी का, गणेश जी का स्मरण करके, भगवान विष्णु, माता सरस्वती का स्मरण करके आप विधिवत वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करें, रोली अर्पित करें, चंदन और अबीर, गुलाल, अक्षत, मेहंदी और जो भी सामग्री आप अर्पित करना चाहते हैं माता को सुहाग का सामान, वो सारी वस्तुएं आप माता को अर्पित करें। और जो कलदार हैं, सिक्के हैं, उन पर भी आप ये सारी सामग्री अर्पित करें।
पांच अमरबेल के टुकड़े, पांच कमल गट्टे और पांच हल्दी की गांठ उस पर समर्पित कर दें और माता लक्ष्मी को मीठे का भोग लगा दें। मीठे में आप खीर बना सकते हैं या फिर कोई भी मीठी मिठाई आप रखें, सफ़ेद कलर की या जैसी भी आपको विधिवत आप भोग लगा दें माता को मीठे का। और फिर माता को प्रणाम करके सुंदर जो चौमुखी दीपक बनाया है आपने उसे वहीं रखे रहने दें। और उसके बाद आपको जो एक बाती वाला दीपक हमने घी का बनाया था उसको उठा करके आपको माता लक्ष्मी की आरती करना है। और माता लक्ष्मी की आरती करने के बाद में, उनको दीप अर्पित करने के बाद में, अनुमोदन करने के बाद में, उन्हें प्रणाम करने के बाद में, और फिर माता लक्ष्मी के सम्मुख अपनी झोली को पसार कर निवेदन करें, माँ आप रूप की देवी हो, रूप देने वाली हो, नर्क के भोग से सभी को छुड़ाने वाली हो। माँ आज भगवान नारायण के साथ आप हमारे घर में सदा के लिए विराजमान हो। फिर अपने इष्ट देव, अपने कुल देव का स्मरण कीजिए, उन्हें प्रणाम कीजिए और निवेदन करें माता लक्ष्मी से, हे माँ ये आज आपकी ही कृपा है जो आज आप हमारे घर में आई हो, ऐसे ही सदा हमारे घर में विराजमान रहिएगा। आप ही की कृपा है जो आज मैं आपकी पूजन कर रही हूँ, अर्चना कर रही हूँ, आप ही की कृपा से ये सब कुछ प्राप्त हुआ है। हो सके तो माता को लाल पुष्प जरूर समर्पित करें और उन सिक्कों पर भी लाल पुष्प जरूर समर्पित करें और उस दिए को रख करके प्रणाम करें। उसके बाद जो चौमुखी दीपक हमने लगाया था उसे उठा लें और अपने घर के सारे द्वार खोलें। सारे द्वार में, सभी कमरों में, सभी जगह घुमा करके उस दीपक को अपने मेन दरवाजे पर यानी आपके घर के मुख्य द्वार के बीचों बीच उस दिए को रख कर आना है। थोड़ी देर आप दरवाजे खुले रखें, घर के बीचों बीच उस दरवाजे को बीचों बीच मेन द्वार है उसके बीचों बीच आपको उस चौमुखी दीपक को रखना है। प्रणाम करिए, वापस आ जाइए। द्वार थोड़ी देर खुले ही रखना है, इस बात का ध्यान रखें। आकर माता लक्ष्मी का स्मरण करें, भजन कीर्तन करें। इसी तरीके से आपको पूजा अर्चना करनी है, दीपक जलाना है चौमुखी। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसे ही विधि विधान से पूजा हम आपको बताते रहते हैं हमारे चैनल पर, और कई ऐसे उपाय हैं जो पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताए गए हैं, उन्हें हम आपको बताते हैं। आप उन्हें नोट भी कर लीजिएगा। और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िएगा। अधिक से अधिक लोगों को इस वीडियो को भेजिएगा ताकि उन्हें भी इस बात की जानकारी हो और वे भी विधिवत इस पूजन को कर सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी दर्शकों।